दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों बहुत बड़ी खुशखबरी है 428 पदों पर दोस्तों ये भर्ती फिर से शुरू होने वाली है। दोस्तों पूरा हम इसमें जानेंगे और वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरह की अपडेट पाने के लिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसके अलावा उत्तराखंड पुलिस भर्ती के बारे में भी दोस्तों बात करेंगे। आर ओ आर ओ की वैकेंसी भी दोस्तों आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों उत्तराखंड में ए पी एस की वैकेंसी आने वाली है और असिस्टेंट प्रोफेसर की दोस्तों विज्ञप्ति जारी कर दी गई है, उसके लिए आवेदन शुरू हो गए हैं। बाकी दोस्तों वीपीडीओ और जो बीडीओ का एग्जाम हुआ था दोस्तों उसकी आंसर की भी बुधवार तक या फिर कल को भी आ सकती है या परसों को भी आ सकती है दोस्तों, उसकी आंसर की भी जारी हो जाएगी, आयोग के द्वारा जारी कर दी जाएगी दोस्तों, आपको तुरंत अपडेट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये जो भर्ती है जिला सहकारी बैंकों में दोस्तों ये भर्ती आई हुई है, आई हुई थी दोस्तों पहले। प्रदेश के जिला सहकारी बैंकों में वर्ग चार की 428 पदों पर भर्तियां सरकार ने खोली। दोस्तों ये बहुत पहले आई थी और इसके लिए लगभग फीस भी लगभग दोस्तों जो फॉर्म थे लगभग 800 भरे गए थे, जनरल के लिए 800 रुपये फीस उसमें लगी थी जब चालान लगा था। प्रदेश के सहकारिता मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत और सचिव श्री आर मीनाक्षी सुंदरम, निबंधक श्री आलोक कुमार पांडे ने सभी जिला सहकारी बैंकों के चेयरमैन और महाप्रबंधकों की मौजूदगी में निर्णय लिया कि राज्य के 10 जिला सहकारी बैंकों की वर्ग चार की नियुक्तियां इसी माह शुरू हो जाएंगी। दोस्तों ये दिसंबर माह शुरू हो जाएंगे। दोस्तों अब देखते हैं कितने दिन में ये शुरू होते हैं, बाकी उसके बारे में जारी कर दिया जाएगा इनकी तरफ से कि कब कब क्या क्या होना है। जिला सहकारी बैंकों को 428 पदों के लिए विज्ञप्ति जारी हुई थी, इसमें काफ़ी प्रक्रिया आगे बढ़ गई थी। अब दोस्तों फिजिकल भी शुरू होने लग गए थे, लेकिन किसी कारणों से हट ये मतलब कि कुछ ब्रेक लग गया था, लेकिन बीच में अपरिहार्य कारणों के कारण इन नियुक्तियों पर रोक लगा दी गई थी। आज नियुक्तियां की प्रक्रिया सरकार ने खोल दी है दोस्तों, अच्छी खबर है, खोल दी है। 400 दोस्तों 28 पद है, पदों की संख्या भी ठीक है और सैलरी दोस्तों लगभग लगभग इसमें बारह चौदह हज़ार लगभग दी जाएगी शुरुआत में। सरकार ने निर्देश दिए कि जिला सहकारी बैंकों का बोर्ड पारदर्शिता और मेरिट के आधार पर रिक्त पदों पर भर्ती कराएं और थोड़ा दोस्तों इसमें फिजिकल भी है, जहां तक ये भर्तियां रुकी थी वहीं से आगे बढ़ाई जाएंगी। दोस्तों सीधे इसमें फिजिकल होंगे और प्रदेश सरकार सभी विभागों में रिक्त पड़े पदों को जोर शोर से भर्ती करा रही है। सरकार ने प्रशिक्षित बेरोजगारों को रोजगार देने का काम किया है दोस्तों, सरकार की भी यहाँ पर तारीफ की गई है। दोस्तों 428 पदों पर दोस्तों जिन जिन ने फॉर्म भरा था, अगर आपने फॉर्म भरा था तो कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा, क्योंकि ये भर्ती दोस्तों बहुत पहले आ गई थी और फीस भी दोस्तों इसमें लगभग ज़्यादा ही थी और फिर से दोस्तों ये शुरू होने वाली है और 428 को इसमें नियुक्ति इसमें मिल, मिल जाएगी और महिलाओं के लिए भी थी और पुरुषों के लिए भी थी। बाकी फॉर्म भरा होगा आपने तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि किन ने फॉर्म भरा है। बाकी दोस्तों बहुत जल्दी आपके घर ही इसमें एडमिट कार्ड आएंगे कि कब आपका फिजिकल है, कब क्या है करके। तो मिलते हैं बहुत जल्दी दोस्तों, जैसे कोई और अपडेट मिलता है इसके बारे में तो आपको तुरंत सूचित कर दिया जाएगा। तो thank you friend, thank you so much. Channel पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा इस तरह की अपडेट पाने के लिए।